Hi everyone so welcome and welcome back to my channel so आज की जो ये वीडियो होने वाली है, वो बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। जितने भी बिगनर्स हैं, जिन्होंने अभी अभी यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है या जिनको ब्रांड्स के बारे में नहीं पता है सो, उन लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि आप कैसे ब्रांड्स के साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं, आप कैसे फ्री गिफ्ट्स जो हैं वो ब्रांड से ले सकते हैं, कितने मिनिमम फॉलोअर्स आपको चाहिए या कौन सा क्राइटेरिया फॉलो करें जिससे कि ब्रांड्स आपको अप्रोच करें या खुद आप ब्रांड्स को जाके अप्रोच करें। So without further it let's get quickly started the video. So first of all बात कर लेते हैं कि collaboration होती क्या है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई ब्रांड आपको अप्रोच कर रहा है और आप दोनों साथ में काम कर रहे हैं और एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं तो उसे हम collaboration बोल देते हैं। Collab भी डिफरेंट टाइप का होता है, जैसे कि एक होता है barter collab, एक होता है paidcollab. स्टार्टिंग में अगर आप बिगनर हैं तो मोस्टली आपको barter collab ही मिलेंगे। barter collab में क्या होता है कि ब्रांड आपको प्रोडक्ट सेंड करते हैं और आपको उस प्रोडक्ट पे वीडियो बनानी होती है। वीडियो शॉर्ट वीडियो भी हो सकती है और लॉन्ग वीडियो भी हो सकती है और जो भी प्रोडक्ट आपको मिलता है उसमें आपको पे नहीं करना होता है, वो ब्रांड आपको भेजता है। सो, अगर आप बिगनर हैं सो आपको जो है वो ज्यादातर ऐसे barter collab ही मिलेंगे। barter collab भी अलग अलग तरह के होते हैं। कई barter collab ऐसे होते हैं जिसमें कि आपको पहले पे करना होता है, जब प्रोडक्ट आपके पास आ जाता है आप उस पर वीडियो बना देते हो, अपलोड कर देते हो, उसके बाद ब्रांड आपको पे कर देता है। ये कंप्लीटली आपकी चॉइस होती है कि आपको कौन से barter collaboration जो है वो एक्सेप्ट करने हैं। कई तो ऐसे होते हैं जिनमें डायरेक्ट आपके पास प्रोडक्ट आते हैं, आपको वीडियो बनानी होती है और जो भी उनकी रिक्वायरमेंट होती है वो फुलफिल करनी होती है। लेकिन कई barter collabs ऐसे होते हैं जिनमें आपको प्रोडक्ट के लिए भी पहले पे करना होता है, बाद में जब आप वीडियोस बना देते हो तो आपको ब्रांड जो है वो पे कर देता है। अगर आप ऐसा collab एक्सेप्ट कर रहे हैं जिसमें आपको पहले पे करना है, बाद में जब आप वीडियो बना दो तो ब्रांड आपको जो भी आपने पेमेंट की है वो आपको पे कर देंगे। तो आपने उस टाइम जो है वो बहुत ही ज्यादा ध्यान से उसको करना है। आजकल बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं। कई लोग क्या करते हैं कि barter collab एक्सेप्ट कर लेते हैं, वीडियो भी बना देते हैं, खुद से उन्होंने पे किया होता है लेकिन बाद में ब्रांड उनको पे नहीं करता है। सो ये कंप्लीटली आपकी चॉइस होती है कि आप किस टाइप के barter collaboration को एक्सेप्ट करते हैं और कौन से नहीं। सेकेंड वन होते हैं paidcollaboration. Paidcollaboration के लिए आपको ज्यादा फॉलोअर्स चाहिए होते हैं, आपकी एंगेजमेंट वीडियो की ज्यादा होगी तो ही आपको paidcollaboration मिलेंगे। मैंने आज तक अभी तक सिर्फ एक paidcollaboration किया है, बाकी सभी मैंने barter collabs ही किए हैं। Paidcollaboration क्या होता है जिसमें आपको पेमेंट भी मिलती है, प्रोडक्ट तो फ्री मिलेगा ही लेकिन प्रोडक्ट के साथ साथ आपको पेमेंट भी मिलेगी। सो, अगर आप बिगनर हैं तो नॉर्मली आपको जो है वो barter collab ही देखने को मिलेंगे। वीडियो भी आपको दो तरह की देखने को मिल जाएगी। एक होती है डेडिकेटेड वीडियो, जैसे किसी ने आपको प्रोडक्ट सेंड किया सो आपको उस पर फुल डिटेल वीडियो शेयर करनी है, उसको हम बोलते हैं डेडिकेटेड वीडियो। और एक होती है इंटीग्रेटेड वीडियो। अगर आप नॉर्मली कोई व्लॉग शूट कर रहे हो या कोई और वीडियो अपलोड कर रहे हो, उसके बीच में आप एक या दो मिनट के लिए उस प्रोडक्ट के बारे में भी बता सकते हो। अब सेकेंड वन है कि आपको फ्री गिफ्ट्स कैसे मिलेंगे, कैसे ब्रांड आपको अप्रोच करेगा या आप ब्रांड को अप्रोच करोगे। सो normally क्या होता है, जैसे मुझे कोई ब्रांड जो है वो अप्रोच करता है तो नॉर्मली वो मुझे मेल सेंड कर देते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज कर देते हैं। अगर आप बिगनर हो सो आपको क्या करना है, पोर्टफोलियो बना लेना है। पोर्टफोलियो में आप अपना नेम, जो भी आपका कंटेंट होगा उसके बारे में, अपना YouTube का लिंक, अपना इंस्टाग्राम का लिंक आपको डाल देना है और ब्रांड को खुद से सेंड करना है। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, अगर हम चैनल स्टार्ट करते हैं सो बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, सो ब्रांड हमें अप्रोच नहीं कर पाते। उनको क्या पता लगेगा कि आप भी ये कंटेंट बनाते हो, आप भी ये वीडियो बनाते हो। तो नॉर्मली आपने क्या करना है, अपना एक पोर्टफोलियो बना लेना है, आपको उसको कॉपी पेस्ट करके जो है वो ब्रांड को सेंड करना है। अगर आप दिन में टेन या फिफ्टीन ब्रांड्स को भी अप्रोच करते हो तो एक या दो ब्रांड्स ऐसे होते हैं जो आपको री अप्रोच करते हैं और आप फिर उस कंटेंट पे वीडियो बना सकते हो। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, जब हम बिगनर होते हैं सो हमें इतना ज़्यादा पता नहीं होता है कि हम कैसे उनको अप्रोच करें और हम वेट करते रहते हैं कि ब्रांड हमें अप्रोच करेगा। लेकिन आप भी ब्रांड को अप्रोच कर सकते हो, पाँच दस ब्रांड्स को आप डेली डीएम कर सकते हो, अपना कंटेंट बता सकते हो, जो भी आपकी अच्छी रील होगी या अच्छी वीडियो आपने बनाई होगी उसका लिंक भी आप साथ में अटैच कर सकते हो। इसके अलावा बहुत सारे कैंपेन्स जो हैं वो चलते रहते हैं अलग अलग साइट पे, अलग अलग ऐप्स पे। अगर मैं दो तीन के नाम लूं, जैसे कि प्लिक्सो हो गया, कोफ्लुएंस ऐप हो गया, इन पे भी बहुत सारे अलग अलग कैंपेन्स चलते रहते हैं। आप इनमें भी खुद को रजिस्टर कर सकते हो और अलग अलग collaboration की वीडियो आप जो भी आपके लिए सूटेबल हो वो वहां से कर सकते हो। बाकी सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है कि आप कांस्टेंट वीडियो डालते रहो, कंसिस्टेंसी आपको मेंटेन करके रखनी है अपने चैनल पे। अगर आप चाहते हो कि आपका चैनल ग्रो करे तो आपको कोशिश करनी है कि वीक में एटलीस्ट एक या दो वीडियो आप जरूर अपलोड करें। और बात रही फॉलोअर्स की, तो फॉलोअर्स उतने ज़्यादा मैटर नहीं करते हैं। ऐसा भी नहीं है कि अगर आपके बहुत कम फॉलोअर्स या सब्सक्राइबर्स होंगे तब भी आपको collaboration मिल जाएगी। अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरे जब 300 समथिंग सब्सक्राइबर्स थे तब मैंने अपनी फर्स्ट जो है वो collaboration वीडियो शेयर की थी। सो, ऐसा भी नहीं है कि अगर आपके सब्सक्राइबर्स एक दो हज़ार से ज़्यादा होंगे तभी आपको जो है वो collaboration के लिए पीआर पैकेजेस आएंगे, ऐसा नहीं होता है। आपको अपनी वीडियोस जो है वो रेगुलर डालते रहना है, अपना कंटेंट सही रखना है, ट्राई करना है कि आप अच्छा कंटेंट डालो और आपकी वीडियो की जो रीच है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो। So that's it for today, यही थी आज की वीडियो। I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं so do subscribe my channel and hit the bell icon so that मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। That's it for today, thank you so much, like share and subscribe.